नमस्कार स्वागत है आपका ओनली इन्योशन में यूटो पाकिस्तान हिंदू का कतले आम करने पर तुला रहता है। यह तो पाकिस्तान के जिहादी हमेशा भारत को बरबात करने की कोसित करते हैं क्योंकि भारत में हिंदू हैं और हिंदू को देखकर पाकिस्तान के कटमुले और भारत में बैठे कुछ कटमुले काफी जादा जलते भी हैं तो इसी बीच ये बड़ी खुसकबरी और बड़ी काम्याबी हमारे बीच नजर आई है कि पाकिस्तान में एक हिंदू महिला को एक अच्छे पद से सम्मानित किया गया है। इसके पीचे वज़य क्या है और आखिरकार ये खबर इतनी वाइरल क्यों हो रही है जो आपकी स्ट्रीन पर ये महिला दिख रही है ये वही ये महिला है जिन्होंने एक अच्छा पद हासिल किया है चलिए हम आपको दिखाते हैं पूरा मामला क्या है कमेंट बॉक्स में जहि आपके अंदर काबियत आ जाएगी तो कितना भी कटर दूसरा समधाई क्यों हो जाए वह आपका बाल माका नहीं कर पाएगा वह आपको कुछ नहीं उखाड पाएगा लेकिन आप लोग को सिक्षित होना बेहर जरूरी है आप लोग एक जूटता का परचे दें और देश का साथ दें देश के समिधान का साथ दें यहीं आपके धर्म की रक्षा करेगा और यहीं आपको आगे ले जाएगा चलिए आप दिखाते पूरा मामला क्या है और आखिरकार यह ख़बर इतने जादा वाइरल क्यों हो रही है बदादू काम्याबी पाकिस्टान में असिस्ट स्थर्वात में सना को असिस्टेंट कमिस्टनर के रूप में नियुक्त किया रहा है अब आप लोग सना नाम सुनकर साहिद यह संच रहे हूं कि सना नाम मुस्लिम लडक्यों का होता है अईसा नहीं है सहाब कुछ नाम ऐसे होते हैं जो हिंदू और मुसल्मान दोनों रख स के कारण कहीं न कहीं उनका स्वभाव ही ऐसा हो जाता है कि उन्हें कुछ नाम ऐसे मुलते जुलते रखने पड़ते हैं बदा दू अपने माता पिता के खिलाब जाकर दिम्राथ परिक्षा के तयारी करती रही पढ़ाई में कोई रुकावट ना आये इसलिए सारे समाजिक सं राम चंद की है वह पहली ऐसी हिंदू लड़की है जो पाकिस्तान की सबसे बड़ी प्रसासनिक परिक्षा पास कर अफसर बनने जा रही हैं बन सकती हैं असिस्टेंट कमिशनर बदा दूं आपको सेंट्रल सुपिरियर सर्विस यानि की सी एस परिक्षा में सफलता सकता है बता दूं आपको 18,553 अभ्यारतियों में से चैनित पहली हिंदू लड़की सेंट्रल सुपिरियर सर्विस की लिखित परिक्षा 2020 में कुल 18,553 अभ्यारतियों सामिल हुए थे लिखित परिक्षा और साच्छातकार के अधार पर केवल 221 अभ्यारतियों का ही चैन क किया गया था चैनित अभ्यारतियों में महिलाओं लड़कियों की संख्या 79 थी जिन में सना चैनित होने वाली पहली हिंदू लड़की बन गई बता दें किस बार परिक्षा में टॉप करने वाली भी एक महिला ही है जिनका नाम माहीन हसन है यही थी सिंद में रहने वाले हि शिकारपुर जिले में इस्तित कसबाचक में रहने वाली सुना बताती हैं कि सिंद्ध में हिंदू की आबादी तकरीबन 20 लाग है परंपरिक रूप से इस छेत में लड़कियां स्वास्त और सिच्छा में नुगरिया करती हैं इसी परंपरा को निभाते हुए मैंने भी चां कर रही थी कि बता दें अपको सरकारी अस्पतालों में मरीचों की परिस्तियों को देखकर रोना आने लगा एक डॉक्टर होने के बावजूद में उनके लिए कुछ नहीं कर पा रही थी लेकिन वीरोक्रासी में इसके बिप्रीत आपको इन समस्याओं को हल करने के कई अउ 2019 में मैंने स्पेस्स परिक्षा पास करने का लक्ष नहीं किया लेकिन माता पिता इसके लिए तयार नहीं थे मैंने अपनी मा को मनाया और अपने सपनों को पूरा करने के लिए एक मौका मांगा जिन में 6-7 घंटे करती थी पढ़ाई मैंने अपने मोबाइल के सभी सोसल आकाउंट हटा दिये मौबाइल से ही सारे इबुक्स डाउनलोड कर ली कहीं भी जाती थी दुरास्ते में बुक खोल कर पढ़ने लग जाती थी सुबह आड़ वजे से रात के आड़ वे तक अस्वदान में नोकरी करने के बाद पढ़ाई करती थी दिन में मुश्किल से 5- से लिए की नींद ले पाती थी सोसल मीडिया की प्रिश्विया ने बदल दिया माता-पिता का मन पहले ही प्रियास में मैंने लिखित परिक्षा पास कर ली सब्लोग मेरी मेहनत को खोशने लगे यह सब देख माता-पिता खुश हो गए और साथषात कार के लिए मुझे प् बहाना नहीं बना सकते आपकी सफलता इस बात पर निर्भर करेगी कि आप अपनी मेहनत को कितनी तबज्जों देते हैं आप उसके लिए खुद को कितना समर्पित करते हैं जोस और जजबा आप में होना चाहिए तभी आपके अंदर काबियत आएगी और तभी आप एक महान इंसान बनेंगे तभी लाखों में आप एक दिखेंगे क्योंकि नंबर एक की स्वीट हमेशा खाली रहती है बस आपके मेहनत करने क्या सकता होती है आपको काफी ज़्यादा धैर बनाना पड़ता है क्योंकि मुश्कले आती हैं लेकि मुश्कलों से आप भटकिये मत मुश करते हैं उसलिए अगर काम्याबी के लिए मेहनत करेंगे तो हम जरूर काम्याब होंगे क्योंकि आज कि ये वीडियो उस देश से है आज ये खबर उस देश से है जहां पर हिंदू को मारा जाता है और हिंदू को एक अच्छा पोस्ट कभी नहीं दिया जाता लेकिन आज सन कुछ कटुमले काफी यदा नराज हैं कि हम भारत को भी पाकिस्तान बनाना चाहते हैं ने भारत में भी आतंकी हमला करना चाहते हैं तो आखिरकार पाकिस्तान में हिंदुों को इतना बढ़ावा कि दिया जा रहा है ऐसा कहना है कुछ मुसल्मानों का इसी लिए आप लोग जवाब दिया जा सकता है लड़ाई जगड़ा करके नहीं क्योंकि यह सुरू से काट पीट मार पीट करते चले आए इसलिए लोग से धूरी बनाना है और अपने आपको विक्सित करना है जब विक्सित हो जाएंगे तो खुदी यह दाउन हो जाएंगे लड़ाई लड़कर श्सक्राण सकता को इनको भाएपक पुर्ट के चलेए जितना हो सके वीडियो को सेर कीजिए आपकी आज की वीडियू आपको कैसे कर्क पार में बताएंगे और लोगों तक एक खबर हम पहुंचा दीजे क्योंकि यह बड़ी कामियाबी मानि जा रहे है बने ये ओनली न्यूज ने संग साथ बहुत बहुत धन्यवाद।